स्टिमुलस नो प्रबाशित कर लिया है हुन उस दियां विशेशता मानों फीचर नो समझ लेना चाहिए है जे कर इसी फीचर्ज स्टिमुलस दे और रिस्पांस दे नो समझ लेने हां ते ए पक्का दावा है के तुसी पावलावस दी क्लासिकल कंडीशनिंग नो तर समझोग लेनाल, नाल, हल, गुत्री, थांडा, सुकिनन, वाटसन इने सारे हैं थे तियोरि नो अच्छी तरह समझ सकत beetे हो एज होल तुसी बिहेवियर इसम न अच्छी तरह समझ सकते हो बिहेवियर इसम दे कम्परिजम गेसटाल्ट तियोरी न करना है कोगनिटिविजम ना करना है, कंस्ट्रक्टिविजम ना करना है ताँ इस स्टिमूलस दे फीचर, रिस्पॉंस दे फीचर नो समझ के असी असी तरह कर सकते हैं स्टिमूलस दा पहला उदिपन दा ते जवाब दा पहला stimulus ते response दी पहली विशेश्चता की है पंजाबी विच उतेजना ते जवाब दी पहली विशेश्चता की है कि उतेजना हिस्सा है संपूरण नहीं जवाब भी हिस्सा है पूरण नहीं अंग्रेजी विच stimulus is a part not whole response is a part not whole हुण ये थे whole दी गलांदी है जदो whole आंदा है तुसी gestalt psychologist नो कोहलर नो कोफका नो tax वर्दी मर नो ते उना दे principle जड़े based on perception है ये वक्रे तो पढ़ांगे फिर ओदा ओ समझा ली ये समझना है ये दा comparison तुसी Gestalt Psychology कर सकते हुद एजना की में stimulus विहाँ है और response विहाँ है stimulus का दा हिस्सा है stimulus का दा हिस्सा है stimulus ई एन्वार्मेंट दा हिस्सा उतेजना किस दा हिस्सा है वातावरन दा हिस्सा इट मीज वातावरन हो सक्दा है संपूरन हो सक्दा है विशेशता की है उतेजना जा उदीपन जा अंग्रेजी विच स्टिमुलस किस दा हिस्सा है वातावरन दा हिस्सा है इट मीज वातावरन की है पूरन है पूरा है इदर इंग्लिश विच इस्टिमुलस पार्ट है एनवायर्मेंट फोल है इसे तरह रिस्पॉंस नू समझना है रिस्पॉंस खास करके क्लासिकल कंडेशनिंग विच आँ बाकी behaviorist theories विच जिनाधे नाम में पिछिल है क्या है यहां इना विच रिस्पॉंस पाठ है इस ता पाठ है बॉडि दा पाठ है इट मीज बॉड़ी होल है और रिस्पॉंस उस दा पास्ट है आट है इस दियाँ पावलोव नूँ भी समझ सकते हैं, फंडामेंटल नूँ भी समझ सकते हैं, यह थे ऐसी stimulus नूँ समझन लगे हैं, एक पढ़ लेनी चाहिए है, stimulus is always specific, जो दो पार्ट किया जानदा है, उदो specific word भी होदी जगा विशेश है, यह भी शब्द यूज किता जा सकता है, जो देख किस दा है, यह बॉडी दा है, बॉडी टोटल है, यह उस दा पार्ट है, अच्छा, दूसरी तरफ आ, stimulus की है, stimulus एक पार्ट है, कि दा total environment दा, इस नूँ इस तरह समझ दे हां, जो तो रिस्पॉंस अनदा है, तो यह टोटल बॉडी आ रही है, यह टोटल बॉडी है, और classical conditioning, जहां behaviorism, विच सिर्फ एक पार्ट, उसनों वड़ा करके इति दिखाया गया है, और उस पार्ट दा response, जो इस लाइवेशन है, बतलब बॉडी दा एक पार्ट response दे रहा है, अच्छे जे तुसी in-depth जाना है, physiology जहां, biology विच जाना है, तो यह एक ग्लेंड है, जो सक्रीट क कर रही है, तो ग्लेंड वी एक पार्ट ही है, तो यह बॉडी हो गई होल और response हो गया, response एक पार्ट, इसे तरह, इसे तरह stimulus नो देख सकते हैं, stimulus होन की है, यह जो भी दिखाई दिन्दा है, stimulus है, stimulus है, कुछ भी दिखाई दिन्दा है, कुछ भी सुनाई दिन्दा है, कुछ भी सुंगया जा सकता है उसारा कुछ stimulus है इसानों याद रखना चाहिदा है कि पावलव ने क्लासिकल कंडिशनिंग दे इस experiment विच डॉग नूँ soundproof room विच रख्या dark room विच रख्या और यह जो food place किता जानदा सी तो पिछो place किता जानदा सी इतो और इसनों cover cover रख्या जानदा सी क्यों soundproof क्यों क्योंकि सिर्फ bell तो इलावा उसनों होर कुछ सुनाई ना दरी इट मीज बाकी sounds नों control कर लिया गया dark क्यों क्योंकि उसनों कोई होर stimulus for example पावलोव जो एथे पिछे खड़े हं देहन ओ दिखाई ना देन उन्हाने ए दिवाज ओपेक मिरर क्यों लगाया कि पावलोव ता उना डॉग दे रिस्पॉंस नों अब्जर्व कर सकन लेकिन डॉग पावलोव नों ना देख सकन क्यों डारक रूम जा एक्यों रख्या गया एउ छुपके क्यों रहे क्योंकि आख जे पावलोव जहां उना दे असिस्टेंट नों देख लेन दी ता जदो खाना प्रिजन्ट किता जाना सी ता बेल दी जाए जा बैल दे नाल नाल पावलोर नाल भी कंडिशनिंग हो जानी थी इसलिए पावलाव नो भी पिछे रख्या गया, सिस्टेंट नो भी पिछे रख्या जा गया, और रोम नो डार्क ही कर दखता गया, इसनो controlled condition, control कितना किता जान्दा है, behaviorism एनने precise, क्योंकि पावलाव एक्स्ट्रीम objective scientist सी, और controlled condition ते जोर दिन्देने, condition नो control इद्दा किता जान्दा है, कि जड़े variable intervene कर देने, independent ते dependent variable, विच इथे stimulus ते, response ते, विच जो दखल दिन्देने, उना नो परे कर दिता जान्दा है, परे किता किता गया, soundproof ना, darkness ना, और तीसरा, एह हो सक्दा सी, कि फूर्ड जिड़ा इथे पिच्छों प्रिजेंट किता जान्दा सी, उस दी smell, डॉग नो किसे पास्यों पहुंच जान्दी, लेकिन उसनों cover कर कर रखे जान्दा ही, तांजो दी smell भी उससे तक ना पहुंचे, एनने ज्यादा एनियां साउंड जान होर दिखाई देन वालियां, जा smell वालियां, चीज़ां जिनियां सी, वो सारे stimulus सी, ये सारे मिलके environment पर देया है, तो उना दे विच्छों सिर्फ एक ते focus किता गया, ओक एड़ा सी, सिर्फ ए food, जो कि इते पिछे हुंदा है, और sound of that, जो कि पाठ हैं, टोटल एन्वार्मेंट ने, एते theories विच्छों एक्जाम्पल सी, आसी आम जिंदगी विच देख सकते हैं, तुसे college विच पढ़ दे हो, college विच आम तरते, तोडे attraction वाली गल कर रहे हैं, crush in college, इना दे crush की होंगे, कि सारियां लड़कियां होंगी है, इस सारियां लड़कियां थे बाकी stimulus, जिनने ने एक whole environment है, लेकिन एना ली crush ही naturally है, selected होगा, एक है, हाँ हाँ, आज इकल दो, तीन, चार, एददा भी हो जन्दा है, पर एक selected था हन्ना, इस photo विच तुझे देख सकती हो, कि एक लड़की नो, और उस ते एक part नो, जिमें कि उनना थे shirt ते कुछ लिख रहे ने, उस stimulus नो, ए response पार्ट ने जरीये दिता जा रहा है, एक गल वक्री है, कि एस लड़के लिए, बाकी लड़कियां नहीं, एक लड़की जिसनों एक response दिन्दे हैं, तो हर व्यक्ती लेई specific stimulus ते, specific response वक्रा हो सकता है, individual difference दी बाद वे चिकल कर दे हैं, ये थे तुझे total environment देखो, ये थे red light, शिर्फ ए red light, ये येलो light, green light, ये stimulus ने, stimulus टोटल एक री वी ने, होर lights भी ने, अकाश भी है, सडक भी है, तो तुसी एक stimulus राइट नो, stimulus नो attend कर दे हो, response दिन्दे हो, कि ये कीता है, तुसी रुख गए हो, ये तो अड़ा response होया, ये stimulus होया, तो होर example देख दे हैं, के साड़े environment विच फोर example, तुसी सडक दे जा रहे हो, अनेका चीज जानने हैं, तुसी लड़किया नो, लड़किया नो, किसे एक्सिडेन नो, किसे नो attend कर दे, response दिन्दे हो, जो तो एकदम license को ल नहीं है, पुलिस देख दे, तो specific नो देख या, तो एकदम fear आ गया, fear तो अड़ा response है, तो specific stimulus ते specific response, यह behaviorism कहना चाहनदा है, दूसरा feature है कि stimulus हमेशा ही external हुनदा है, response भी हमेशा ही external हुनदा है, it means behaviorism external stimulus ते, external response उसते ही जो दन दे हन, पर इस दी confusion नो समझ लेना चाहिदा है, पंजाबी विच्छ है, उदीपन जाओ देचना बाहरी हुनदे हन, जवाब भी बाहरी हुनदे हन, it means internal भी कुछ होएगा, उस दा diagram में बनाया है, उस ते असी अच्छी तरह ना समझ सक्दे हन, for example stimulus है, stimulus external भी हो सक्दा है, stimulus internal भी हो सक्दा है, external stimulus दियां, दो अगे division हन, एक है biology जब physiology विच दूसरा है, in psychology, अच्छा है थी education भी शामिल किती जा सक्दी है, अच्छा, एन psychology, biology, education, physiology विच, external stimulus केड़े ने, यह सब तो ज्यादा important है, ओ physical ने, उना दा दूसरा नाम material है, उना दा नाम तीसरा natural है, चौथा sensory है, इट मेंज biology विच, science विच जा, physiology विच, psychology विच, जा, education विच, जिदियां से theories असी सारियां पढ़ रहे हैं, जो तो उत्थे stimulus वर्ड बरते आ जानदा है, ओ दा मतलब physical, natural, material और sensory है हुंदा है, हमेशा बाहरी हुंदा है, ओ internal कदे भी नहीं हुंदा, है, blood pressure है, heart rate है, ए तोड़ी body दे, inside है, इत थे biology, physiology उसनों internal कहा रहे हैं, हाँ psychology की कहन दी है, inside mind, जिसनों तुसी देख्या नहीं जा सकता, mind दे, inside की हुंदा है, thinking गुंदी है, imagination, सारिया mental processes जड़ियां हुंदी हैं, so cognitiveism इस ते जोर देगा, information processing थे, memory थे, जिसनों तुसी टच करके देख नहीं सकते, पर हाँ behaviorism इस आस्पक्ते सब तो ज्यादा जूर दे, उस दा meaning जदो stimulus है, ते यही उस दा मतलब हुंदा है, next feature है, कि stimulus response, दोनों ही, observable भी है, measurable भी है, नरिखन योग भी हैं, ते मापड योग भी हैं, फॉर एक्जामपल, पावलो दे, experiment विच बेल जो के conditioned stimulus है, उस नो मैयर किता जानदा है, observe किता जानदा है, observe मीन देखिया जा सकता है, सेंसिन ग्यार इंदरिया ना लो, उसनों दूसरा परसन देखते परक सकता है, अच्छा, दूसरा मैयरेबल है, जित्थे भी शबद मैयरेबल आएगा, उत्थे नमबर आनगे, जिवें क्लास विच तुसी करने हैं, मेरे सत्तर परसेंट मार्क सानद, सो इत्थे बेल नो किता मैयर किता जानदा है, त्यानल देखो, इत्थे लिकिया है, 2000 CPS cycle per second, सो बेल दी आवाज जा साउंड नो मैयर करनदा एक तरीका है, और पावलम ने अपने classical conditioning, विच इस दे अदार ते, वकवक तरान या साउंड ओफ बेल नो कंपेर किता सी, अच्छा, दूसरे पास से, आसे देखने हैं, कि पावलम दा जिड़ा, स्वारी, डॉक दा रिस्पांस है, वे इस थे slivation है, slivation जो इस tube विच आनदा है, और इस थे any मात्रा विच दिखाई दनदा है, सो ए त्यूब ए सब कुछ क्यों यूज किता गया, तांकि इस उनो माप्या जा सकी, मैयर किता जा सकी, अच्छा इस ग्राफ विच दोनों हने इससे लिए measurement of slivation लिखिया है, यह दिखिया जानदा है, compare for example, बजरते है, बजरते इदर measurement है, के जिड़ा slivation है, उस दी मात्रा किन्नी है, for example, 8.2 ml है, और दूसरा जिदों red meat दिता जानदा है, ओदों slivation दी बात्रा किन्नी है, ओदों 10 ml है, so exact measurement, science vang, behaviorism विच और classical conditioning विच, stimulus ते response दी किती जानदी है, यह बजरते जो response है, उस दी measurement और यह red meat दी, next feature है, stimulus is sensory, बहुत ज्यादा important, question, setter वी, जो competitive exam विच ने, mostly यह गलती कर देने, गलत question पाया जानदा है, साथी knowledge गलत बन चुकी है, so उतेजना जाओ दीपन समवेदी हैं, मतलब senses, साथी यह पांच ग्यान इंद्रियां है, आसी देख दे हां, आसी smell कर दे हां, आसी taste जीब ना लेने हां, आसी कन्ना नाल सुन दे हां, आसी skin नाल टेच कर दे हां, जो दो भी stimulus आएगा, उन्हां जो एक ग्यान इंद्रीदा कम, कटो कट इक ग्यान इंद्रीदा कम, जरूर होएगा, यह थे मैं example लेई है, feeling of sex दी, कि किस तो प्रेदा हो सकता है, एक्जाम्पल सामने है, तो अड़े सामने तस्वीर है, हुन एक लड़की ने, एक लड़के नो बड़ी close नाल, नजदीकता नाल हग कीता होया है, हुन की एज़ेडी feeling of sex, जब feeling of romance, तुसी शायद feeling of love कहना हो बएग, इस चकर्च में इथे नहीं पहना, किस stimulus करके हो सकती है, किस समवेदना जाँ ग्यान इंदरी करके हो सकती है, कि ओस site of body जे पंजाबी विच पढ़ना है, कि विरोधी शरीर जो जाइतों पढ़ना होए, site of body part of opposite gender, कि इस लड़की ने कि उस लड़की दे किसे body part नो देखिया, ताँ ये feeling response जागरित होया, जाँ उस दे body दी smell तो response feeling of sex पैदा होया, जाँ टेस्ट तो body दे part दे taste तो, इस दी समवना बहुत कट है, अच्छा, जाँ टच तो, जाँ sound, जाँ आवाज तो, अपने प्रेमी दी जाँ sex partner दी, जिस नाल sexual indulgence होई हों दी है, जदों असी उस दी आवाज दी सुन दे, हाँ ताँ feeling of sex आ जाँ दी है, ये natural है, हमाँ human being चे सब तो ज्यादा है, कि opposite sex दे परसन देखन नाल, smell नाल, touch नाल और voice नाल, सब तो ज्यादा feeling of sex हों दी है, तो असी ये नहीं कह सकते, कि opposite gender, opposite sex नाल feeling of sex है, ये असी एक हमाँगे है, कि opposite sex जाँ लड़के दे, लड़की नो देखन नाल, उसनो smell करना, उसनो taste करना, उसनो touch करना, उसनो उसनो अवाज सुनके feeling of sex पैदा हुई, इससे तरह खाने दी है, खाने विच सारियां जो है sensory experience हाड़े शामिल हों देहन, कि खाने नो पोजन ते नजर पई, ता स्लाइवेशन लाटक पक पई, पोजन दी गंद आई, स्मेल आई, साग दी स्मेल आगई, तोड़का लगदा है, स्मेल आगई, पोजन दा स्वाहाद देखिया, तो बहुत ज़्यादा स्वाहाद लगदा, स्लाइवेशन आगया, पोजन दी छो, हिस्दी कट संभाव ना है, देखो, फिलिंग ऑफ सेक्स विच छो, सब तो ज़्यादा होएगी, और दूसरे पासे पोजन दी आवाज, तोड़का लग रही है, आवाज आ रही है, सो इस्दी कट संभाव ना है, मतलब एक ग्यान इंदरी किस से ले स्टिमुलस दा ज्यादा थै, एक दूसरे ग्यान इंदरी, स्टिमुलस दा कट परवाव, जा वद परवाव कर सकवी है, डिपेंड करदा है कि स्टिमुलस दे रिस्पॉंस किस संदरब्च है, खाने विच हो सकदा है, स्वाद जा नजर जा गंद टौपते होवे, और सेक्स विच हो सकदा है कि छो टोपते होवे, फिजा है इसलिए रख्या सी, क्योंकि इसलिए मैकडी है यादा जानदा है, अच्छा, नेक्स्ट है, स्टिमुलस है वे डिगरी और इंटेंस्टी, उतेजक दी एक डिगरी होंदी है, जा तीबरता हुन दिया है, उसलिए की मतलब है, कि कोई भी उतेजक बहुत एक्स्ट्रीम विच पॉजटिव भी हो सकता है, और बहुत नेगटिव भी हो सकता है, सकारात्मक जाना कारात्मक हो सकता है, इसनों पावलव ने जा साइंटेस्ट ने, सेंस्टिविटी ते जाँ एक्साइटेबिलिटी क्या है, समवेदन शीलता ते उत्शाहिता, देखते हैं कि एक्स्ट्रीम नेगटिव जीरो जा पॉजटिव, स्टिमुलस की में हो सकता है, नेचुली है जड़ा नेगटिव साइट ते, जहां पॉजटिव साइट ते ज्यादा जाएगा, वो स्टिमुलस होएगा, जीरो वाला निूट्रल है, निूट्रल स्टिमुलस आना है, इट मीन्स उस्टे रिस्पॉंस नहीं आ रहा, पर एक्जाम्पल स्टिमुलस साडिकुल है, उस्टे दो नाम है, एपिटाइटिव और पॉजटिव दूसरा है, एवर्सिव जहां नेगटिव, उन एग्जाम्पल साडिकुल है, जीरी इस दे फीचर की है, कि जीरा एपिटाइटिव जा पॉजटिव है, वो खुशी दिन दा है, अनान्द दिन दा है, प्लेइर फील हुन्दा है, उसनों उसी, उसवल अट्रेक्ट होने है, उसनों सीख कर दे हां, उसवल जानने हां, दूसरे पास से एवर्सिव है, वो पेन दिन दा है, रिपेल जहां आवाइड कर दे हां, उस तो दूर पजदे हां, उस दिया एक्जाम्पल साड़े कोल है पांच ग्यानंदरियां सामने रखके ए जो है एक्जाम्पल बनाईयां गया है हन अच्छा फॉर एक्जाम्पल साड़े कोल ब्यूटीफुल फ्लार है तुसी अट्रेक्ट हो रहे हो की है कि उसनों देखिया है ग्यानंदरी ना दूसर नहीं तुसी अवाइड करोगे अच्छा टच है, सेक्स है, किस है, हग है, उदर नो असी पहज देयां, लेकिन इलेक्टिक शॉक है, इंजेक्शन है, उसनों से अवाइड कर देयां, ए नेगेटिव जानना कारात्मक, जिसनों अवर्सिव स्टिम्लस किया जानता है, और ए प कर दी हैं, उस तो वाइड हो नहीं, कुछ मैडिसन, विच टेस्ट नकली पर या जानता है, तां जो वर्सिव नो एपेटाइटिव जा पॉजिटिव बना सकन, अच्छा, नेक्स्ट है, येरिंग है, सॉंग सुनना चांदे हैं, शोर तो असी पजना चांदे हैं, नेक्स् गई है, स्किनर दी ऑपरेंट कंडीशनिंग विच जड़ा पीजन है, जां ट्राइल एंड एरर विच कैट है, वो कॉंशियस माइंड नाल रिस्पॉंस कर रही है, लेकिन क्लासिकल कंडीशनिंग विच रिफ्लेक्स है, जिस दी एक्जाम्पल सलाइवेशन है, लार्द अ लपकना है, यह इंस्टिंक्टिव है, हाला कि इंस्टिंक्ट ते रिफ्लेक्स विच फर्क है, इत्थे नहीं करांगा, यह रियक्षिन है, सेक्स दा रियक्षिन है, यह अनकॉंशियस तो आ रहा है, बहुत सुन्दर लड़की देखी, ता सेक्स दी फीलिंग आ गई, यह अनकॉंशियस तो पैदा होंदी है, तो अड़ी आख एक दम उस तरफ एक पल ली चली जान दी है, और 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 वस ऑर्गन वल जान दी है, जिस तो वद वद सैटिस्फेक्शन तो आनों मिल दी है, इस तरह लड़की, किसे लड़के नों देख सकती है, तो एक्जम्पल अनकॉंशियस माइंड दे रिस्पॉंस दी है, पर जिदन जिदन कंडीशनिंग प्रोसेस अग्गे वद दी है, यह ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ओस तरह असी चेतन तो, जिड़े चेतन थियोरी भी है, बेशक को, ट्राइल एरर है, क्नेक्शनिजम है, जहां पीजन दी असी ऑपरेंट कंडीशनिंग है, इसके नर्दी, वो अचेत वालोग हो जांदी है, मतलब के असी जिवें जिवें साथी प्रैक्टिस रैपिटीशन हो दी रहन दी है, असी आटोमेटिक बिहेवियर हो जांदा है, आटोमेटिक बिहेवियर अवचेतन मन तो दार पिछे करके आएं हाँ, उना एक्जामपल तो समझा जा सकता है, कि एक व्यक्ती लिए, एक लड़के लिए, एक क्रश होएगा, लेकिन किसे लड़की नो अवाइड करदा हो सकता है, उस लड़की नो जिसनो अवाइड किता जा रहा है, एक लड़के द्वारा हो सकता है, दूसरा लड़का उसनों like करदा हुए, so individual difference stimulus विच वी हन, तो response विच वी है, so individual difference दी जो गल आनी है, तो response दी ज्यादा आनी है, तो सकदा है, same खाने नू एक person like करदा है, दूसरा नहीं like करदा, वो उस वल पजदा है, दूसरा उस तो पजदा है, तो सकदा है, एक teacher नो एक student like करदा है, उस दा period attend करना चांदा है, दूसरा उस तो पजदा हो, next है, this article feature of stimulus and response, always, stimulus should always understood in the relation of response, जवाब दे संदव, विच ही उदी पनू हमेशा समझया जानदा है, एकल बहुत important है, इस video, the next part, विच आपा theory पढ़नी है, वो इस तो start होएगी, क्योंकि जदो तुसी class conditioned stimulus नो समझना है, तो हमेशा ही conditioned response दे संदर विच समझांगे, इस नो जोड के समझांगे, नाल में नुक्ता दसांगा, इस से तरह unconditioned stimulus नो समझना है, पर अनकंडिशन रिस्पॉंस नाल जोड के समझांगे, तो जदो थियोरी जबेहिविरिजम, जदो classical conditioning, skinner, thorn dyke इना नो पढ़ना है, तो stimulus नो response, खास करके एस theory विच, classical conditioning विच, stimulus नो हमेशा ही response दे संदर विच डिफाइन करना है, इस तो पहला इस नो समझ लिए और competitive exam विच इसने answer दे सकिए, इसलिए MC को टेस्ट सी ज़रूर दे वांगे,